जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे UG PG admission subject change process के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि आपने कॉलेज में एडमिशन ले लिया है। अब कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद में अगर आपको ऐसा लगता था कि आपने जो सब्जेक्ट सेलेक्ट किए हैं major, minor, open, elective first year में या फर्स्ट सेमेस्टर में, तो वो सब्जेक्ट चेंज कर सकते थे। तो आपने सब्जेक्ट चेंज किया होगा। सब्जेक्ट चेंज यानी कि विषय बदलने की जो लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है वो रखी गई है 10 दिसंबर, लेकिन इसको अभी आगे भी बढ़ाया जाएगा। तो फिलहाल अभी इसकी लास्ट डेट कितनी रखी गई है, 10 दिसंबर रखी गई है। लेकिन दोस्तों जब आपने यहाँ पर अपने सब्जेक्ट बदल लिए हैं, यानी कि अगर आपने अपने विषय बदल लिए हैं ऑनलाइन, विषय बदलने के बाद Online कैसे चेक करें कि सब्जेक्ट चेंज हुए हैं या नहीं हुए हैं, यानी कि अगर आपने अपने सब्जेक्ट जो कि सब्जेक्ट हैं वो चेंज कर लिए हैं तो वो अब Online कैसे देखें कि सब्जेक्ट चेंज हो गए हैं या नहीं हुए। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, ठीक है। अगर आप Online देखना चाहते हैं कि आपके जो विषय हैं वो चेंज हो गए हैं नहीं हुए, तो इसको देखने के लिए आपको सबसे पहले इस ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा आवेदन की स्थिति जाने, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमें अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है जो 121 से स्टार्ट होता है, वो अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड फिल कर देना है, ठीक है। इसके बाद व्यू स्टेटस पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम इसको क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम क्लिक करते हैं हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपने जिस राउंड में एडमिशन लिया होगा उस राउंड का यहाँ पर आपको इंटरफेस दिखाई दे जाएगा। ओके, इसके बाद में आपको यहाँ पर पूरा डाटा दिखाई देगा, पर्सनल डिटेल्स वगैरह ये सभी चीज़ें दिखाई दे जाएंगी। और यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा जो कि मैंने ब्लर किया हुआ है, यहाँ पर आपने किस कॉलेज में एडमिशन लिया है उस कॉलेज का यहाँ पर आपको नाम दिखाई दे जाएगा। और आपकी ट्रांजैक्शन आईडी यानी कि आपने जो दस रुपये का पेमेंट है, एक हज़ार रुपये का जो एडमिशन के टाइम पेमेंट किया था, उस पेमेंट की यहाँ पर डिटेल्स दिखाई दे जाएगी। तो हमने 20 अगस्त 2021 को यहाँ पर किया था। लेकिन दोस्तों अगर आपने अपना कॉलेज, अपना ब्रांच या ये सभी चीज़ें चेंज की हैं और सभी ये चीज़ें चेंज करने के बाद में आपको ये पता लगाना है कि अब दोस्तों हमने जो चेंज की हैं वो हो गई हैं रियल में या नहीं हुई है। तो इसको देखने के लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा सबसे लास्ट में आपको मैंने हाईलाइट कर दिया है college branch updation date, college branch updation date. इसका मतलब है दोस्तों, सॉरी यहाँ पर लिखा गया है कोर्स ब्रांच अपडेटेशन डेट। तो आपने अगर अपना कोर्स, अपना ब्रांच या अपना सब्जेक्ट जो कि चेंज किया है तो देखिए दोस्तों आपने कब चेंज किया है, 8 नवंबर 2021 को छः बजकर इक्यावन मिनट सत्ताईस सेकंड पर यहाँ पर ये चेंज किया गया है। शाम को छः बजकर इक्यावन मिनट पर चेंज किया गया है सब्जेक्ट। तो यहाँ पर इस तरह से आपको डिटेल्स दिखाई दे जाएगी। आपको अगर यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कि यहाँ पर आपको ब्लैंक दिखाई दे रहा है, इस तरह का आपको दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब है कि आपके अभी सब्जेक्ट चेंज नहीं हुए, आप अपने कॉलेज से करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने अपने कॉलेज से करवा लिए हैं तो फिर Online यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहाँ पर टाइम आ जाएगा किस तारीख को आपने जो कि चेंज करवाया है और कितने बजे करवाया, यानी कि यहाँ पर केवल टाइम और डेट आती है और जब टाइम और डेट आ जाती है तो इससे हमें पता चल जाता है कि हमने इस तारीख को अपनी सब्जेक्ट या ब्रांच को चेंज करवाया है अपने कॉलेज से। तो आपने चाहे B A, B com, B S C किसी भी ईयर में एडमिशन लिया हो, यानी फर्स्ट ईयर में लिया हो, जो अभी अभी एडमिशन 2021-22 के लिए, तो दोस्तों आप यहाँ इस तरह से अपने जो कि चेक कर सकते हैं ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट से। तो उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई है। वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ, कोई भी डाउट हो कमेंट करें। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया फॉलो कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।